Hello guys, tasty home cook में आपका स्वागत है। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी सूजी की इडली। आपने सूजी का केक और ढोकला वगैरह खाया होगा या बनाया होगा, बहुत ही स्पंजी बनता है। इसी तरीके से अगर आप इडली बनाते हैं सूजी की तो वो भी बहुत ही स्पंजी और बहुत टेस्टी बनती है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर मैंने लिया हुआ है 500 ग्राम सूजी। सूजी मोटे दाने, पतले दाने या मीडियम दाने, कई तरीके के दाने की आती है। तो मैंने यहाँ पर मीडियम दाने वाली जो सूजी आती है ना, उसको लिया हुआ है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो 500 ग्राम सूजी में मैंने यहाँ पर 250 ग्राम दही लिया हुआ है। इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी और सभी चीज़ों को पहले मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर सूजी जो है ना, पानी बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है। तो आपको पानी 500 ग्राम सूजी में लगभग आधा लीटर पानी का यूज़ जो है ना हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर कप से जो है दो कप पानी का यूज़ किया हुआ है। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और जैसे जैसे हमें पानी लगेगा यूज़ करने में तो हम डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मिक्स हो चुका है। अब इससे ज़्यादा हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार यूज़ करिएगा। आधा चम्मच ऐड करेंगे मीठा सोडा। एक बार फिर से मिक्स करेंगे सभी चीज़ को। तो ये बढ़िया से हो गया है मिक्स। अब हम कैप लगा करके 10 मिनट सेट होने के लिए रख देंगे ताकि सूजी फूल जाए। 10 मिनट हो चुके हैं, सूजी हमारी फूल गई है। तो अब हम कैप उठाएंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं सूजी की हल्की सी क्वांटिटी बढ़ गई है। एक बार हम फिर से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे eno, क्योंकि बिना eno के जो है ना इडली हमारी फूलेगी नहीं। eno डालने से एकदम स्पंजी बनती है। तो मैंने यहाँ एक पैकेट eno लिया हुआ है, पूरा एक पैकेट eno हम यूज़ करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डाल देने से eno में जो है ना थोड़ा सा झांस निकलने लगती है, जिससे अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो हमें एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। अगर हम ज़्यादा घुमा घुमा के मिक्स करेंगे ना तो जो गैस बन रही है वो निकलने लगेगी। तो ये देखिए बढ़िया से मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर लिया हुआ मैंने इडली का साचा, इसमें मैंने ऑयल लगा लिया है। तो आप ऑयल ज़रूर लगा लीजिएगा ताकि इडली आसानी से निकाल आए सांचे से बाहर। उसके बाद हम बैटर को थोड़ा थोड़ा सा इडली के सांचे में डाल देंगे। तो एक सांचा हमने अच्छी तरह से फिल कर लिया, थोड़ा सा इस तरीके से हिला देंगे ताकि सेट हो जाए। इसी तरीके से बाकी जो सांचे बचे हुए हैं उनमें भी ऑयल लगाएंगे और फिर बैटर को डाल देंगे। नेक्स्ट स्टेप पे मैंने गैस पे रखा हुआ है इडली बनाने का जो डब्बा रहता है ना उसको, और ऐड करेंगे एक कप पानी। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे क्योंकि अभी हमें पानी को गर्म करना है। तो कैप लगा देंगे। कैप लगा देने से पानी जल्दी से गर्म हो जाएगा, उबाल आ जाएगा पानी में।
तो लगभग चार से पाँच मिनट में पानी में उबाल आना शुरू हो चुका है। मैंने कैप उठाया हुआ है और इस तरीके से कुछ पानी में उबाल आ रहा है। अब हम इसके ऊपर रख देंगे इडली के जो भी सांचे थे ना, इसके ऊपर उठा उठा के अंदर डालते जाएंगे। इससे जो है ना इडली हमारी बढ़िया से पकेगी। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे ताकि आराम से इडली हमारी अच्छी तरह से पक जाए, क्योंकि हाई फ्लेम रहेगी ना तो अच्छे से पकेगी नहीं। कैप लगाएंगे और लगभग पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और कैप उठाएंगे। पंद्रह मिनट में अच्छी तरह से पक जाती है, लेकिन अगर आपको लगे कि कहीं कच्ची ना हो तो आप जो है कोई भी टूथपिक या चाकू डिप करके चेक कर सकते हो। अगर इडली अच्छी तरह से पक जाती है फिर हम गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब हल्का सा ठंडी हो जाएगी ना हमारी इडली, फिर हम इसे निकालेंगे। एकदम गरम-गरम निकालते हैं ना तो अच्छे से निकलती नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाएगी तभी निकालने में हमें प्रॉब्लम होगी। इसीलिए जब हल्का सा गर्म रहे तभी इडली को हमें इडली के सांचे से बाहर निकालना है। तो अब यहाँ पर बढ़िया से ठंडी हो गई है, तो इसे कोई भी चाकू या फिर चम्मच के पीछे का जो हिस्सा होता है ना डंडी, उससे आराम से आप इस तरीके से इडली निकाल सकते हो। बहुत ही इजी तरीका है इडली निकालने का और बहुत ही बढ़िया इडली निकल जाती है। ये देखिए, आप देख पा रहे हैं बहुत ही बढ़िया स्पंजी है इडली एकदम, और बहुत ही बढ़िया ये बन करके रेडी हुई है। तो यहाँ पर मुझे बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद देख सकते हो कि इडली कैसी बनी हुई है। इसी तरीके से बाकी जो बनी इडली है इसको भी निकालेंगे और फिर इसे हम डेकोरेट करेंगे और सर्व करेंगे। आप इसे सांभर के साथ सर्व कर सकते हो या फिर किसी भी अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व कर सकते हो। वैसे इडली और सांभर बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में, तो आप जब भी इडली सर्व करिए तो सांभर के साथ ही सर्व करिएगा। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही रेसिपी आपको मिलती रहे। और अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो तारा कुशवाहा फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा। मिलते हैं।